आपका सवाल नंबर एक, भारत में जी एस टी लागू करने का सुझाव किसने दिया था? आपके ऑप्शन हैं ए विजय केलकर समिति, बी रंगराजन समिति, सी मजूमदार समिति, डी तेंदुलकर समिति। आपका सही जवाब ए विजय केलकर समिति। आपका सवाल नंबर दो, कौन सी गैस चांदी की परत को काला कर देती है? आपके ऑप्शन हैं A carbon, B monoxide, C ozone, D hydrogen. आपका सही जवाब सी ओजोन। आपका सवाल नंबर तीन, भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? आपके ऑप्शन हैं ए गांधी जी को, बी नेहरू जी को, सी सुभाष जी को, डी वल्लभ भाई पटेल जी को। आपका सही जवाब बी वल्लभ भाई पटेल जी को। आपका सवाल नंबर चार, नारियल तेल में कौन सा विटामिन पाया जाता है? आपके ऑप्शन हैं A vitamin C, B vitamin A, C vitamin D, D vitamin A. आपका सही जवाब बी विटामिन ए। आपका सवाल नंबर पाँच, द्वारिकाधीश मंदिर किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शन हैं ए गुजरात में, बी मथुरा में, सी राजस्थान में, डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही जवाब ए गुजरात में। रोजाना कुछ नया सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। आपका सवाल नंबर छह, टाइटैनिक जहाज कब डूबा था? आपका ऑप्शन है ए उन्नीस सौ ग्यारह, बी उन्नीस सौ बारह, सी उन्नीस सौ तेरह, डी उन्नीस सौ चौदह। आपका सही ऑप्शन है बी उन्नीस सौ बारह में। आपका सवाल नंबर सात, मनुष्य के पसीने में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? आपका ऑप्शन है A urease, B ptyalin, C lysozyme, D इनमें से कोई नहीं। आपका सही ऑप्शन है सी लाइसोजाइम। आपका सवाल नंबर आठ, स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसने किया था? आपका ऑप्शन है ए रेते लेनिक ने, बी गैलीलियो गैलीली ने, सी एलियास होवे ने, डी होफमैन ला रोश ने। आपका सही ऑप्शन है ए रेते लेनिक ने। आपका सवाल नंबर नौ, हाल ही में किसने दो हज़ार तेईस मार्कोनी पुरस्कार जीता है? आपका ऑप्शन है ए गोविंद सिंह ने, बी ज्योति ने, सी हरि बालकृष्णन ने, डी रामनारायण ने। आपका सही ऑप्शन है सी हरि बालकृष्णन ने। आपका सवाल नंबर दस, हेलमेट को हिंदी में क्या कहते हैं? आपका ऑप्शन है ए शरिस्त्रान, बी शिरसास, सी शिरस्त्रान, डी शिरास।
आपका सही ऑप्शन है सी शिरस्त्राण। आपका सवाल नंबर ग्यारह, हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने कितने सहकारी बैंकों पर प्रतिबंध लगाया है? आपका ऑप्शन है ए चार, बी पाँच, सी छह, डी सात। आपका सही ऑप्शन है बी पाँच बैंकों पर। आपका सवाल नंबर बारह, माउंटेन ड्यू किस देश की कंपनी है? आपका ऑप्शन है ए अमेरिका की, बी जर्मनी की, सी जापान की, डी आयरलैंड की। आपका सही ऑप्शन है ए अमेरिका की। आपका सवाल नंबर तेरह, सफेद रेगिस्तान भारत के किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शन है ए सिक्किम में, बी नागालैंड में, सी गुजरात में, डी जम्मू कश्मीर में। आपका सही ऑप्शन है सी गुजरात में। आपका सवाल नंबर चौदह, हाल ही में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया गया है? आपका ऑप्शन है ए पच्चीस फरवरी को, बी छब्बीस फरवरी को, सी सत्ताईस फरवरी को, डी अट्ठाईस फरवरी को। आपका सही ऑप्शन है डी अट्ठाईस फरवरी को। आपका सवाल नंबर पंद्रह, पंजाब का राज्य प्रतीक वृक्ष क्या है? आपका ऑप्शन है ए आम, बी नागकेशर, सी पीपल, डी शीशम। आपका सही ऑप्शन है डी शीशम का पेड़। आपका सवाल नंबर सोलह, तंबाकू उत्पादन में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? आपका ऑप्शन है ए चीन, B Bharat, C Brazil, D Mexico. आपका सही ऑप्शन है ए चीन। आपका सवाल नंबर सत्रह, भारत के किस राज्य में सबसे ज्यादा बांस का उत्पादन होता है? आपका ऑप्शन है ए उड़ीसा में, बी महाराष्ट्र में, सी गुजरात में, डी असम में। आपका सही ऑप्शन है डी असम में। आपका सवाल नंबर अठारह, गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? आपका ऑप्शन है ए पटना साहिब में, बी अमृतसर में, सी कालिंजर में, डी ननकाना साहिब में। आपका सही ऑप्शन है डी ननकाना साहिब में।